नाग पंचमी की सबसे प्राचीन कता जब नाग देव बने भाई इस कहानी को सुनने मातर से सारी मनो कामनाई पूरी हो जाती हैं प्राचीन काल में एक सेट जी के साथ पुत्र थे, साथों की विवा हो चुके थे, सबसे छोटे पुत्र की पत्नी स्रेश्ट चरित की विदूशी आउसुसील थी, प्रंतु उसके भाई नहीं था एक दिन बड़ी बहु ने घर लेपने को मिट्टी लाने के लिए सबी बहु को साथ चलने को कहा, तो सबी धालियां और खुरपी लेकर मिट्टी खोदने लगी, तबी वहाँ एक सर्प निकला जिसे बड़ी बहु खुरपी से मारने लगी, यह देखकर छोटी बहु ने उसे रोकते हुए कहा मत मारो इसे यह बेचारा नी अपराद है यह सुनकर बड़ी बहु ने उसे नहीं मारा तब सर्प एक और जाकर बैठा तब छोटी बहु ने उससे कहा हम अभी थोड़ी देर में आते हैं तुम यहां से मत जाना यह कहकर वह सब के साथ मिट्टी लेकर घर चल तुम ने कहा तू भाईया कह चुकी है इसलिए तुझे छोड़ देता हूं नहीं तो जूटी बात कहने के कारण तुझे अभी डस लेता वह बोली भाईया मुझसे भूलो गई उसकी शमा मांगती हूं तब सर्प बोला अच्छा तू आज से मेरी बहन हुई और मैं तेरा भाई हुआ तुझे जो मांगना हो मांग ले वह बोली भाईया मेरा कोई नहीं है अच्छा हुआ जो तू मेरा भाई बन गया कुछ दिन व्यतीत होने पर वह सर्प मनुश्य का रूप रखकर उसके घर आया और बोला कि मेरी बहन को भेज दो सब ने कहा कि इसका तो कोई भ इसलिए तुझ डरना नहीं और जहां चलने में कठनाई हो वही मेरी पोच पकड़ लेना उसने कहे अनुसार ही किया और इस परकार वह उसके घर पहुँच गई वहां के धन ऐस्वरिय को देकर वह चकित हो गई एक दिन सर्प की माता ने उससे कहा मैं एक काम से बाहर जा र गई तब सर्प ने कहा कि बहन को अब उसके घर भेज देना चाहिए तब सर्प और उसके पिता ने उसे बहुत सा सोना चांदी जवारात वस्त राभूशन आदी देकर उसको घर पहुँचा दिया इतना ढेर सारा धन देकर बड़ी बहुने ईशा से कहा भाई तो बड़ा धनवान है तुझे तो उससे और भी धन लाना चाहिए। सर्प ने यह वचन सुना तो सब वस्तुए सोने की लाकर दे दी। यह देखकर बड़ी बहु ने कहा इने ज़ाड़ने की ज़ाड़ो भी सोने की होनी चाहिए। तब सर्प ने ज़ाड़ो भी सोने की लाकर रख पर दिया था उसकी प्रसंसा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली कि सेट की छोटी बहु का हार यहां आना चाहिए। और आने पर प्रार्थना की भीया रानी ने हार चीन लिया है तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गले में रहे तब तक के लिए सर्प बन जाए और जब वह मुझे लोटा दे तब हीरो और मणियों का हो जाए। चोटी बहु को लेकर साथ उपस्तित हुए। राजा ने चोटी बहु से पोचा तुने क्या जादू किया है मैं तुझे दंड दूँगा। चोटी बहु बोली राजन दुष्टता समा कीजे यह हार ही ऐसा है कि मेरे गले में हीरो और मणियों का रहता है और दूसरे के गले में सर्प बन जाता है। यह सुनकर राजा ने वैस सर्प बना हार उसे देखर कहा कि अभी पहन कर दिखाओ। चोटी बहु ने जैसे ही उसे पहना वैसे ही हीरो मणियों का हो गया। यह देखकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रशन होकर उसे बहुत सी मुद्राए भी पृ को बुला कर कहा ठीक ठीक बता कि यह दन तुझे कौन देता है। तब वैस सर्प को याद करने लगी। तब उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा यदि मेरी धर्म बहन की आचरन परसंधी प्रकट करेगा तो मैं उसे खालूंगा। यह सुनकर छोटी बहु का पती बहुत प् तो वीडियो को लाइक करेना चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करेना।